दो मार्च, फाल्गुन अमावस्या बना शुभ संयोग। जो भी हो दुख दर्द, धन हानि या हो कोई रुकावट, सबसे मुक्ति दिलाएगी लाल मिर्च। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। radhe radhe दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, फाल्गुन मास की अमावस्या इस बार दो मार्च दिन बुधवार को है। फाल्गुन अमावस्या का हमारे शास्त्रों में विशेष महत्व बताया गया है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन सभी देवी देवता पवित्र जल में वास करते हैं, इसलिए इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करने का विशेष महत्व होता है। इस बार की फाल्गुन अमावस्या बहुत खास है, क्योंकि इस अमावस्या पर सिद्ध योग और शिव योग का निर्माण हो रहा है। इसलिए इस अमावस्या पर किए गए जप तप पूजन और उपाय दोगुना अधिक पुण्य फलदायी होंगे। मान्यता है कि पितरों के मोक्ष के लिए फाल्गुन अमावस्या विशेष है। पितरों के लिए दान, तर्पण और श्राद्ध आदि इस अमावस्या पर करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। साथ ही पितरों की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलता है। जीवन में सुख शांति के लिए फाल्गुन अमावस्या पर व्रत भी रखा जाता है। इस दिन गीता का पाठ करना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन पवित्र नदी या जलाशय या कुंड में स्नान कर सूर्यदेव को अर्घ्य देने के बाद पितरों का तर्पण करना चाहिए। ऐसा करने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इस दिन शिवजी के मंदिर में जाकर गाय के कच्चे दूध, दही, शहद, घी और शक्कर को मिलाकर इससे शिवजी का अभिषेक करना चाहिए और उन्हें काले तिल अर्पित करने चाहिए।
यह अमावस्या पूजन के साथ ही उपाय करने के लिए भी बहुत शुभ मानी जाती है। मान्यता के अनुसार इस अमावस्या पर किए गए उपाय बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करते हैं और सिद्ध हो जाते हैं। दोस्तों, हर किसी व्यक्ति के जीवन में सुख और दुख आते हैं। कुछ समस्याएं ऐसी होती हैं जो खत्म होने का नाम नहीं लेती। आप लाल मिर्च के यह आसान से उपाय कर अपनी सभी समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। इन उपायों को करने से घर में सुख समृद्धि आती है, धन की हानि नहीं होती, धन में बरकत होती है, दुश्मनों का नाश हो जाता है। लाल मिर्च के यह आसान से उपाय करने से बिगड़े कार्य भी बनने लगते हैं, कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, बीमारी और दुख दरिद्रता का नाश होता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम कड़ी मेहनत तो करते हैं, लेकिन फिर भी धन की आवक नहीं होती।
या फिर काम अच्छा चल रहा होता है, घर में रुपए पैसा सब होता है, लेकिन अचानक ही रुपए पैसे में कमी आने लगती है, धन की हानि होने लगती है और काम भी अच्छा नहीं चलता। तो दोस्तों, इन समस्याओं को दूर करने के लिए आप ये आसान सा उपाय अवश्य करें। इस उपाय को करने के लिए आप सात सूखी हुई साबुत लाल मिर्च लें। ध्यान रखें, आपको साबुत लाल मिर्च लेनी है जिसमें डंडी भी लगी हो। लाल मिर्च लेने के बाद अब आप एक लाल रंग का कपड़ा लें, एक लाल रंग का रुमाल ले लें और इसमें आप इन सातों लाल मिर्च को रख दें और रुमाल से इसे बांध दें, यानी कि एक पोटली बना लें। अब रुमाल में बंधी हुई यह लाल मिर्च आप अपने धन रखने के स्थान पर रख दें। ध्यान रखें, आपको अपने धन रखने के ऐसे स्थान पर रखना है जहां से आप धन रोज रखते हो, निकालते हो, यानी कि जहां आप ज्वेलरी वगैरह रखते हैं, कीमती सामान वहां ना रखें। रोजाना के जो आप जहां पर रुपए रखते हैं आप वहां पर इस पोटली को रखें। आप अपने व्यापार स्थल पर, अपने गले में, अपने कैश बॉक्स में इसको रख सकते हैं। दोस्तों, लाल मिर्च की यह पोटली धन रखने के स्थान पर रखने से धन पर किसी की बुरी नजर नहीं लगती। पहले से लगी हुई किसी की जो बुरी नजर होगी, नकारात्मक ऊर्जा होगी, तो वह भी इस लाल मिर्च में चली जाएगी और धन पर से नजर दोष हट जाएगा। धन की आवक पर किसी की रुकावट नहीं लगेगी और धन की आवक अच्छी होगी, धन की हानि नहीं होगी और धन में बरकत होगी। दोस्तों ध्यान रखें, अगली अमावस्या पर आपको यह जो सात लाल मिर्च है इनको शुद्ध बहते हुए जल में विसर्जित कर देना है या फिर आप इन्हें पीपल के पेड़ के नीचे रखाएं और इसी रुमाल में वापस से सात नई लाल मिर्च बांधकर अपने धन रखने के स्थान पर रख लें। इस उपाय को करने से जल्द ही लाभ होता है। दोस्तों, अगर आपके बनते हुए कार्य बिगड़ जाते हैं, आप कोई भी काम करते हैं उसमें सफलता नहीं मिलती या आपके किसी भी कार्य में बाधा आ रही है, जैसे आप विवाह की उम्र हो गई है आपकी लेकिन विवाह नहीं हो पा रहा, या आप नौकरी की तलाश कर रहे हैं और नौकरी नहीं लग पा रही, किसी परीक्षा को देते हैं लेकिन उसमें सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो आप इस उपाय को अवश्य करें। उपाय करने के लिए आप सूखी लाल मिर्च लें और उसे तोड़ लें और उसके बीज निकाल लें। अब आप इन बीजों में से 21 बीज गिनकर अलग रख लें और एक जग में या फिर एक लोटे में साफ पानी लें और उस पानी में आप यह 21 बीज डाल दें। पानी में बीज डालने के बाद आप इस पानी को अपने सिर पर से सात बार घुमाएं, यानी कि सात बार बारें। आप खुद भी बार सकते हैं या परिवार का कोई भी सदस्य आपके सिर पर से यह सात बार पानी उतार दे। ध्यान रखें, आपको यह क्लॉकवाइज ही उतारना है। सात बार बारने के बाद अब आप इस पानी को अपने घर से बाहर फेंक दें।
आप अपने घर से बाहर साइड में या फिर सड़क पर इसको फेंक सकते हैं। अगर आप बिल्डिंग में रहते हैं तो आप बिल्डिंग से बाहर जाकर भी इसको फेंक सकते हैं। इस उपाय को करने से कार्यों में आ रही रुकावट दूर होती है, बिगड़े कार्य भी बनने लगते हैं और कार्यों में सफलता मिलती है। दोस्तों, यह उपाय आपको अमावस्या की संध्या काल या रात्रि के समय करना है। संध्या काल से रात में आप किसी भी समय इस उपाय को कर सकते हैं। उपाय करते समय आपको ध्यान रखना है कि कोई आपको टोके नहीं। दोस्तों, कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपका बुरा चाहता है, कोई है जो आपको नुकसान पहुंचाता रहता है, कोई ऐसा व्यक्ति है जो आपको या आपके परिवार को खुश नहीं देख सकता, तो शत्रु को शांत करने के लिए, बैर भाव को दूर करने के लिए, शत्रु नाश के लिए आप यह आसान सा उपाय अवश्य करें। दुश्मनों की सफाई के लिए आप पांच सूखी लाल मिर्च लें और इन लाल मिर्च को लेकर आप अपने घर से बाहर जाएं। घर से बाहर जाकर जमीन में आप गड्ढा खोदें। गड्ढा खोदने के बाद आप इन लाल मिर्च को अपने सिर पर पांच बार बारें, यानी कि पांच बार उतारें। लाल मिर्च उतारते समय आपको अपने दुश्मन का नाम लेना है। अगर आप अपने दुश्मन का नाम नहीं जानते, आपको यह नहीं पता कि कौन आपको नुकसान पहुंचा रहा है, कौन आपके पीठ के पीछे बुरा करता है, तो दोस्तों ऐसे में आपको अज्ञात शत्रु या अज्ञात दुश्मन कहते हुए अपने सिर पर से लाल मिर्च उतारनी है। अज्ञात दुश्मन यानी कि कोई दुश्मन जिसका नाम आपको पता नहीं। अज्ञात दुश्मन कहते हुए या अगर शत्रु का नाम पता है तो उसका नाम लेते हुए आपको यह लाल मिर्च उतारनी है। लाल मिर्च अपने सिर पर से बारने के बाद आपको यह लाल मिर्च इस गड्ढे में दबा देनी है और मिट्टी से ढक देनी है। गड्ढे में लाल मिर्च दबाने के बाद आप भगवान से प्रार्थना करें कि आपका जो भी दुश्मन है वह शांत हो जाए। प्रार्थना करने के बाद आप सीधे अपने घर आ जाएं। ध्यान रखें, पीछे मुड़कर ना देखें, रास्ते में किसी से भी बात ना करें। दोस्तों, इस उपाय को करने से यकीन मानिए बड़े से बड़ा दुश्मन भी शांत हो जाता है और नुकसान नहीं पहुंचा पाता। या तो उस व्यक्ति के मन से बैर भाव दूर हो जाता है या फिर वह शांत हो जाता है, लेकिन वह आगे से कभी भी आपका बुरा नहीं कर पाएगा। वह शत्रु कभी भी आपको परेशान नहीं कर पाएगा। दोस्तों, अगर आपके घर में किसी बच्चे को या अन्य सदस्य को नजर लग गई है या कोई व्यक्ति है जो लगातार अक्सर बीमार रहता है, बहुत इलाज कराने पर भी फायदा नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब है वह व्यक्ति बुरी नज़र से पीड़ित है या फिर उस पर किसी बुरी चीज का नकारात्मक शक्ति का असर है। हमारे बड़े बुजुर्गों के हिसाब से लाल मिर्च नज़र दोष को सबसे जल्दी दूर करती है। लाल मिर्च एक ऐसी चीज है जो बुरी से बुरी नज़र को भी चुटकी भर में दूर कर देती है। बुरी नज़र को दूर करने के लिए, नकारात्मक शक्ति के प्रभाव को दूर करने के लिए आप सात सूखी लाल मिर्च लें। उसके साथ ही एक चुटकी नमक और एक चुटकी पीली सरसों लें। इन सभी चीज को लेकर आप उस पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से सात बार बारें। ध्यान रखें, आपको सिर पर से नहीं बारना, आपको उस पीड़ित व्यक्ति के पूरे शरीर पर से इस, इन चीजों को बारना है। इसके लिए आप व्यक्ति को या तो खड़ा कर लें या फिर लिटा लें और फिर उस व्यक्ति के ऊपर से आप सात बार इन चीजों को बारें। सात बार उतारने के बाद अब आप लाल मिर्च, नमक और इस पीली सरसों को जला दें। जलाने के लिए आप किसी पुराने बर्तन में इन्हें रख दें और इसके ऊपर कपूर वगैरह कुछ डालकर इसको जला दें या आप गैस के ऊपर रखकर भी इसको जला सकते हैं। दोस्तों ध्यान रखें, पीली सरसों, नमक और लाल मिर्च आपको तीनों चीज एक साथ ही पीड़ित व्यक्ति के ऊपर से उतारने हैं। दोस्तों इस उपाय को करने से आप यकीन मानिए इसका तुरंत ही लाभ देखने को मिलता है। 10-15 मिनट में ही बुरी से बुरी नजर भी दूर हो जाएगी और नकारात्मक शक्ति का प्रभाव भी कम होगा। पीड़ित व्यक्ति को 10-15 मिनट में ही पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिलेंगे। शरीर हल्का महसूस होगा, सिर हल्का महसूस होगा और पॉजिटिव एनर्जी महसूस होगी। दोस्तों जब आप यह मिर्च जलाएंगे और व्यक्ति पर अगर किसी की बुरी नज़र या नकारात्मक शक्ति का प्रभाव होगा तो जब मिर्च जलाएंगे तो मिर्च जलाने पर कोई भी स्मेल नहीं आएगी, यानी कि जो मिर्च जलाने पर एक धसका उठता है, मिर्च की भस आती है, तो वह भी नहीं आएगी। अगर व्यक्ति पर कोई नज़र दोष नहीं होगा, कोई नकारात्मक शक्ति का प्रभाव नहीं होगा, तो फिर मिर्च में से आपको स्मेल आएगी। अगर मिर्च में से स्मेल नहीं आई है, यानी कि व्यक्ति पर बुरी नज़र थी, तो इसलिए आप यह उपाय लगातार तीन दिनों तक अवश्य करें या जब तक करें जब तक मिर्च से स्मेल ना आए। एक दिन में आपको यह उपाय एक बार ही करना है। दोस्तों लाल मिर्च के यह जो सारे उपाय आपको संध्या काल से रात्रि के समय करने हैं। आप रात में किसी भी समय इन उपायों को कर सकते हैं। ध्यान रखें, इन उपायों को करते समय कोई भी आपको टोके नहीं, इस बात का विशेष ध्यान रखें, वरना उपाय सफल नहीं होंगे। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, जिससे वह भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। Thanks for watching. Radhe Radhe.